गयज तो फाइनली डबीडभी के इस मीका ऍमैक्ड़ून तो ओवर ओचुका है जहाँ पर आज मैटिसें स्कुर्टबर में डबीडब के ऍमैक्ड़ून के ऊपर एज हमें उनका इंडिंग डिझाई दिखाई दे गें और गैज मेटसन स्क्वार गार्डेन में आज एज हमें ग्रेसन वालर को फेस करते हुँ दिखाई देते गें और गाईज मेन रोश्टर पर ग्रेसन वालर के डेब्यू करने के बाद आज पहली बार इस मेक डाउन के वोपर ग्रेसन वालर उनका इंडरिंग डेब्यू करते गए जहाँ पर ग्रेसन वालर और एज के इस मैश के अंदर क्राउड एज को पूरा सपोर्ट कर रही होते गए और गाईज Maiden Square Garden में स्मक डाउन के उपर Gresson Waller को हेवी पूख किया जाता है बढ़ गाईज बात करती कि यहां पर इस मैश के अबरॉल सेगमेंट की तो गाईज आज यहां पर अबरॉल इस पूरे मैश की अंदर ग्रेसन वालर जातर इस मैच के अंदर एज के नेक पर अटेक करते गए और गैज एज के लंबे नेक हिश्टरी हिश्टरी को देखते हुए ग्रेसन वालर इस मैच के अंदर एज को अटेक करने की कोसिस करते गए बड़ गैज इसके बावजूद भी मैच के जाता टायम के पर एज इस मैच के अंदर कंट्रोलS में होते गए और गैज मैच के एंडिंग मुमेंट के उपर एज उनका स्पीर हिट करते गए पड़ ग्रिसन वरर हड़ जाते गए जिसके बाद कि एज एक और स्पियर हिट करते गें और गाईड डबल स्पियर के साथ एज यहाँ पर ग्रेसल वरल को बीट कर देते गें और गाईड के स्मेक डाउन के उपर एज उनका रिटरन मैच चीज जाते गें